Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हो आप? बढ़िया। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग करने वाले हैं डिटेल्ड कंपैरिजन एक्सिस बैंक के दो बहुत ही पॉपुलर क्रेडिट कार्ड्स के बीच में। एक है एक्सिस बैंक का Ace Credit Card, दूसरा है एक्सिस बैंक का my zone credit card. दोनों में ही बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं एंड इसलिए कंफ्यूजन भी क्रिएट होता है कि दोनों में से कौन सा ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। सो इस वीडियो में हम आपका कंफ्यूजन जो है वो हंड्रेड परसेंट दूर कर देंगे, ये तो भैया गारंटी है। एंड वीडियो के एंड तक आपको समझ आ जाएगा दोनों में से कौन सा क्रेडिट कार्ड आपको लेना चाहिए। तो जो भी क्रेडिट कार्ड आप लेना चाहते हो, दोनों का अप्लाइंग लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आपको जो भी फायदेमंद लगे उस लिंक पे क्लिक करके आप उस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हो एंड बहुत हाई चांसेस है आपका जो क्रेडिट कार्ड है वो अप्रूव भी हो जाएगा। तो वीडियो आपको काम के लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। स्टार्ट करते हैं दोनों क्रेडिट कार्ड के फीस एंड चार्जेस के डिफरेंसेस से, ताकि आपको इन दोनों क्रेडिट कार्ड्स को कंपेयर करने में थोड़ा सा ईजी रहे। तो अगर आप एक्सिस बैंक का Ace Credit Card लेते हो तो यहाँ पे स्टार्टिंग में देना पड़ेगा ज्वाइनिंग फीस जो कि है four ninety nine rupees plus GST and जो आपको रिन्यूअल फीस एवरी ईयर देना है वो भी है बिल्कुल सेम है, four ninety nine rupees plus GST. लेकिन यहाँ पे ये ऑप्शन देते हैं, आप चाहो तो इसके जो एनुअल फीस और रिन्यूअल फीस है उसको आप वेव ऑफ करा सकते हो। उसके लिए क्या करना है, जैसे ही आपका क्रेडिट कार्ड आपको इशू किया जाता है उसके फर्स्ट फोर्टी फाइव डेज के अंदर अगर आप कार्ड का यूज करके दस हज़ार रुपये स्पेंड कर लेते हो कहीं पर भी, तो दस हज़ार रुपये स्पेंड करने पे जो आपका फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का जो एनुअल फीस है वो आपका माफ कर दिया जाएगा। एंड ये जो रिन्यूअल फीस दे रहे हो ना, इसके लिए भी आपको इन्होंने ऑप्शन दिया है कि अगर आप अपने कार्ड का यूज करके एक साल में अगर आप दो लाख या उससे ऊपर अगर आप स्पेंड कर लोगे तो जो नेक्स्ट ईयर का जो आपका रिन्यूअल फीस लगने वाला है ना वो आपका वेव ऑफ कर दिया जाएगा। वही अगर आप एक्सिस बैंक का my zone credit card लेते हो तो यहाँ पे जो इस क्रेडिट कार्ड का जो ज्वाइनिंग फीस है वो यहाँ पे four five hundred rupees plus GST है एंड जो रिन्यूअल फीस है वो भी बिल्कुल सेम है, five hundred rupees plus GST. लेकिन यहाँ पे आपको इस क्रेडिट कार्ड का रिन्यूअल फीस को वेव ऑफ कराने का कोई भी ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा है। लेकिन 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 जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ध्यान देने की है ना कि ये जो क्रेडिट कार्ड है ना ये मैक्सिमम टाइम आपको लाइफ टाइम फ्री मिल जाता है। मतलब कि इस क्रेडिट कार्ड के लिए ना ज्वाइनिंग फीस देना पड़ता है, ना ही फ्यूचर में कोई भी आपको रिन्यूअल चार्जेस देने पड़ते हैं। एंड ये समझ लो मैक्सिमम टाइम आपको ये credit card life time free ही मिलता है। अभी भी आपको ये क्रेडिट कार्ड जो है वो लाइफ टाइम फ्री मिल रहा है। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अभी अगर जाओगे तो लिंक आपको ये कार्ड लाइफ टाइम फ्री मिलने वाला है। तो अगर एक तरह से देखा जाए तो ये क्रेडिट कार्ड आपको महीने दो महीने में एक बार लाइफ टाइम फ्री मिल जाता है, लेकिन ये क्रेडिट कार्ड हार्डली ही, मेरे को तो आज तक नहीं दिखा, लेकिन शायद कभी आपको ये फ्री मिल जाए, लेकिन मैक्सिमम टाइम ये क्रेडिट कार्ड आपको लाइफ टाइम फ्री देखने को मिलता है। तो अभी भी ये बिल्कुल फ्री है, तो इसको हम लोग अभी as a life time free credit card के हिसाब से ही कंपेयर करते हैं। नेक्स्ट डिफरेंस जो आपको दोनों क्रेडिट कार्ड में मिलेगा वो है welcome benefits का डिफरेंस। अगर आप एक्सिस बैंक का my zone credit card लेते हो तो यहाँ पे आपको welcome करने के लिए दिया जाएगा कॉम्प्लीमेंट्री सोनी लिव का एनुअल सब्सक्रिप्शन, जिसका जो वैल्यू है वो है नाइन नाइनटी नाइन रुपीज। तो समझ रहे हो, एक क्रेडिट कार्ड जो कि लाइफ टाइम फ्री मिल रहा है उसमें आपको welcome benefit ही आपको नाइन नाइनटी नाइन रुपीज का मिल जा रहा है। और ऐसा नहीं है कि ये वाला बेनिफिट आपको कार्ड के फर्स्ट ईयर में ही मिलेगा, कार्ड लेने टाइम ही मिलेगा। यहाँ पे एक आपको ऑप्शन ये देते हैं कि अगर आप अपने कार्ड का यूज करके एक साल में अगर आप टोटल में अगर आप डेढ़ लाख रुपए, वन पॉइंट फाइव लाख रुपीज अगर आप कार्ड से स्पेंड कर लेते हो एक साल में, तो नेक्स्ट ईयर भी आपको ये जो सब्सक्रिप्शन है वो आपको कॉम्प्लीमेंट्री दिया जाएगा। वही अगर हम एक्सिस बैंक के Ace Credit Card के welcome benefit की यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे आपको एज अ welcome benefit कुछ भी नहीं दिया जा रहा है। इस क्रेडिट कार्ड में आपको कोई भी welcome benefit आपको नहीं मिल रहा है। एक तरफ एक कार्ड जो कि maximum time life time free मिल जा रहा है, उसमें आपको बहुत ही अच्छा welcome benefit मिल रहे हैं और दूसरे वाले में यहाँ पे आपको कोई भी welcome benefit नहीं है। हालांकि कंपैरिजन हमारा अभी खत्म नहीं हुआ, अभी आगे बहुत सारे परतें खुलने वाली हैं। अगला डिफरेंस जो आपको दोनों क्रेडिट कार्ड से मिलेगा वो है मूवी एंड डाइनिंग का बेनिफिट। अगर आप एक्सिस बैंक का my zone credit card लेते हो और अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके स्विगी से अगर आप फूड ऑर्डर करते हो तो यहाँ पे आपको मिलेगा अप टू 40% का डिस्काउंट। और ये वाला जो बेनिफिट है ना वो आप एक मंथ में दो बार यहाँ पे आप ले पाओगे और जो मैक्सिमम बेनिफिट आपको मिलेगा वो 120 रुपीस का आपको यहाँ पे मिलेगा। तो अगर आपको खाने पीने का शौकीन है तो नो डाउट ये बेनिफिट बहुत ज़बरदस्त आपके लिए रहने वाला है। वही अगर आपको मूवीज़ देखना पसंद है तो भी यहाँ पे बहुत अच्छा बेनिफिट यहाँ पे आपको मिल रहा है। तो अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके पेटीएम मूवी से जाके अगर आप मूवी टिकट बुक कराओगे तो एक टिकट लेने पे दूसरा मूवी टिकट आपको बिल्कुल फ्री मिलेगा और जो मैक्सिमम बेनिफिट आपको मिलेगा वो टू हंड्रेड रुपीज़ तक का आपको वहाँ पे मिलेगा। तो दोनों ही बेनिफिट जो आपको यहाँ पे मिलता है वो आपको समझ लो एक बार इंटरटेनमेंट या फिर खाने पीने से रिलेटेड है। वहीं अगर आप एक्सिस बैंक का Ace Credit Card लेते हो तो यहाँ पे जो आपका मूवी एंड डाइनिंग बेनिफिट मिल रहा है वो कुछ भी नहीं मिल रहा है। यहाँ पे आपको किसी भी थर्ड पार्टी में, जैसे कि यहाँ पे स्विगी हो गया या फिर आपका पेटीएम के थ्रू मूवीज, ऐसा कोई भी बेनिफिट आपको इस क्रेडिट कार्ड में नहीं मिल रहा है। ऐसा नहीं है कि डाइनिंग में कोई बेनिफिट नहीं है, दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स में आपको, अ, इनके पार्टनर रेस्टोरेंट्स में, एक्सिस बैंक के जो पार्टनर रेस्टोरेंट्स है दोनों में ही आपको ये बेनिफिट सेम मिलेगा, इसलिए हमने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है। एक्सिस बैंक के पार्टनर रेस्टोरेंट्स में जाके अगर आप डाइनिंग करते हो तो वहाँ पर आपको फिफ्टीन परसेंट या फिर ट्वेंटी परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिलता है, जो कि दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स में आपको मिलने वाला है। तो डाइनिंग बेनिफिट्स नो डाउट आपको दोनों में मिलेगा, लेकिन ये जो थर्ड पार्टी वाला जो डिफरेंस है ये आपको उसमें हिसाब से अगर आपको इसमें कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा है। अदर देन that अगर पार्टनर रेस्टोरेंट्स में जाओगे तो एक्चुअल में वहाँ पे आपको ये डिस्काउंट जो है वो मिलता है। अगला डिफरेंस जो आपको दोनों क्रेडिट कार्ड से मिलेगा वो है रिवॉर्ड बेनिफिट्स का डिफरेंस। एंड ये जो है बिल्कुल आप समझ सकते हो एक तरह के लिए आपके लिए गेम चेंजर हो सकता है। सो स्टार्ट करते हैं इसमें एक्सिस बैंक के Ace Credit Card से। तो अगर आप एक्सिस बैंक का Ace Credit Card लेते हो और अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके गूगल पे के थ्रू अगर आप बिल्स का पेमेंट करते हो, चाहे वो आपके इलेक्ट्रिसिटी बिल का पेमेंट हो गया, वाटर के बिल का पेमेंट हो गया, मतलब किसी भी तरह का अगर आप बिल का पेमेंट करते हो गूगल पे के थ्रू अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके, तो सीधा सीधी पाँच परसेंट का आपको कैशबैक मिल रहा है। पाँच परसेंट का कैशबैक भाई बिल्कुल जबरदस्त आपको यहाँ पे ये बेनिफिट है। नेक्स्ट है कि अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके स्विगी में, जोमैटो में या फिर अगर ओला में अगर आप स्पेंडिंग्स करते हो तो इन जगहों में अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड को कहीं पर भी स्पेंडिंग करोगे तो जितना भी आप स्पेंडिंग करोगे सीधा सीधी फोर परसेंट का कैशबैक आपको मिलने वाला है। और वही हम इन जगहों के अलावा, इन दोनों जगहों के अलावा अदर स्पेंडिंग्स यहाँ पे हम बात करें तो इनके अलावा क्रेडिट कार्ड को कहीं पर भी यूज़ करोगे तो सीधा सीधी आपको दो परसेंट का आपको, आपको कैशबैक मिलेगा।
एंड जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आपको ध्यान देने की है ना कि ये जो बेनिफिट्स आपको मिल रहे हैं ना वो उन जगहों पे मिल रहे हैं जहाँ पे आप मैक्सिमम स्पेंडिंग करते ही करते हो। एग्जांपल से समझ लेते हैं कि देखो बिल तो आपको पेमेंट करना ही है ना, चाहे आपके इलेक्ट्रिसिटी का हो गया, मोबाइल का हो गया, इंटरनेट का हो गया, ये सारे बिल्स आपको पेमेंट करने ही करने हैं, एवरी मंथ आप करते ही करते हो। वाटर का बिल का हो गया, तो गूगल पे के थ्रू करोगे तो सीधा सीधी पाँच परसेंट का कैशबैक मिल जाएगा। अच्छे से अच्छे क्रेडिट कार्ड में आपको पाँच परसेंट का कैशबैक नहीं मिलता है, मैक्सिमम डेढ़ परसेंट दो परसेंट तक का बेनिफिट मिलता है। यहाँ पे आपको इन जगहों में सीधा सीधी पाँच परसेंट का कैशबैक मिल रहा है। स्विगी जोमेटो दोनों में ही आपको यहाँ पे बेनिफिट मिल रहा है। साथ ही ओला में भी आपको चार परसेंट का कैशबैक मिल जा रहा है और अदर स्पेंडिंग्स में भैया दो परसेंट का मिल रहा है, जो कि मैंने कहा था कि नॉर्मल क्रेडिट कार्ड में दो परसेंट तक का मैक्सिमम क्रेडिट कार्ड भी नहीं बेनिफिट नहीं मिलता है, इसमें आपको दो परसेंट अदर स्पेंडिंग्स में ही आपको मिल जा रहा है। वही अगर हम एक्सिस बैंक के यहाँ पे my zone credit card की बात करें तो गेम यहाँ पे बहुत लोगों के लिए पलट सकता है, because अगर आप एक्सिस बैंक के my zone credit card लेती हो और अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके दो सौ रुपये स्पेंड करोगे तो उसके बदले आपको मिलेंगे four edge reward points. And edge reward points का मेरे हिसाब से कुछ ज़्यादा खास वैल्यूएशन होता नहीं है। यहाँ पे आपको कोई भी कैशबैक ऐसा कुछ नहीं देखने को मिलता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि कैशबैक नहीं देखने को मिल रहा है तो कार्ड बेकार हो गया, because मैं हमेशा कहता हूँ कोई भी क्रेडिट कार्ड सिर्फ अपने बहुत सारे बेनिफिट्स के लिए अच्छा नहीं होता है। वो क्रेडिट कार्ड कौन सा आपके लिए अच्छा होता है ये टोटली डिपेंड करता है कि दोनों क्रेडिट कार्ड के जो बेनिफिट्स हैं वो आपके स्पेंडिंग से मैच होने चाहिए। अब मान लो अगर आप बिल का पेमेंट नहीं करते हो, आपके फादर के पास एक क्रेडिट कार्ड है जिसमें बिल पेमेंट पे अच्छा बेनिफिट मिल रहा है, आप एक क्रेडिट कार्ड लेना चाहते हो जिसमें आपको मूवीज वगैरह बेनिफिट मिले, तो no doubt Axis My Zone आपके लिए अच्छा है, because आपके पापा के लिए पास या आपके फैमिली मेंबर पास किसी के पास ऑलरेडी एक बिल पेमेंट के लिए और अच्छा कार्ड है। तो ये टोटली डिपेंड करता है कि कौन सा क्रेडिट कार्ड आपके स्पेंडिंग से मैच करता है, वही क्रेडिट कार्ड ज़्यादा अच्छा होता है। आपको सिंपली उसका कैशबैक या फिर वो देख करके नहीं जज करना चाहिए। अच्छा, दोनों क्रेडिट कार्ड की अगर हम जो रिवॉर्ड पॉइंट्स है उसके भी वैल्यू की बात कर लेते हैं, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे जो आपको एज रिवॉर्ड पॉइंट्स आपको मिलेंगे एक्सिस बैंक के my zone वाले सेक्शन में, तो एक एज रिवॉर्ड पॉइंट्स का जो वैल्यू आपको मिल रहा है वो ट्वेंटी पैसा का मिल रहा है। और आप रिवॉर्ड पॉइंट्स को अगर आप रिडीम कराना चाहोगे तो आप, आप इनके एज रिवॉर्ड पोर्टल्स में जा करके बहुत सारे आपके पास ऑप्शंस वहाँ पे रहेंगे, आप वहाँ पे किसी भी चीज़ में रिडीम करा सकते हो। और एक्सिस बैंक के ace reward ace credit card के अगर हम पॉइंट्स की बात करें तो यहाँ पे कोई पॉइंट्स आपको मिल ही नहीं रहे, जो चीज़ मिल रहा है आपको डायरेक्टली कैशबैक पे मिल जा रहा है, तो कोई झमेला ही नहीं है। मस्त कैशबैक जितना स्पेंड करोगे अगले महीने आपके स्टेटमेंट में एडजस्ट हो जाएंगे। अब बात करते हैं दोनों क्रेडिट कार्ड के एडिशनल बेनिफिट्स के बारे में। तो अगर आप एक्सिस बैंक का my zone credit card लेते हो और अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके आजियो से अगर आप शॉपिंग करते हो two thousand nine hundred ninety nine rupees का, तो आपको फ्लैट वन थाउजेंड रुपीज़ का आपको वहां पे डिस्काउंट मिल जाएगा। साथ ही आपको यहाँ पे वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ भी मिलेगा। वही अगर हम एक्सिस बैंक के Ace Credit Card की बात करें तो यहाँ पे एडिशनल डिस्काउंट में आपको कोई भी अलग बेनिफिट तो नहीं मिल रहा है, हालांकि आपको यहाँ पर भी वन परसेंट का जो फ्यूल सरचार्ज वेव ऑफ है वो आपको मिलेगा। जो एडिशनल बेनिफिट ये जो है ये आपको यहाँ पे नहीं मिल रहा है।
अगला बात करें तो दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स में आपको ट्रैवल बेनिफिट्स मिल रहे हैं, मतलब कि दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स में आपको complimentary domestic airport lounge access आपको मिल रहे हैं। तो ये मेंशन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था because लोगों को डाउट रहता है कि क्रेडिट कार्ड में लाउंज एक्सेस है या नहीं। तो भले ही हम लोग डिफरेंस बताते हैं लेकिन लोगों का कमेंट ज़रूर आता है कि लाउंज एक्सेस है, तो इसलिए यहाँ पे हमने इसको ऐड कर दिया है कि भैया दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स में आपको लाउंज मिल रहे हैं। तो ये डिफरेंस नहीं है, लेकिन जस्ट आपको अपडेट देने के लिए हमने यहाँ पे बता दिया है। तब बहुत लोगों का कंफ्यूजन जो है वो अभी तक दूर हो गया होगा, जिनका ना दूर हुआ उनको एक बार हम वापस से सजेस्ट कर देते हैं। आपके लिए वही क्रेडिट कार्ड अच्छा है जो आपके स्पेंडिंग से मैच करे। जिस भी क्रेडिट कार्ड में जिस भी सेक्शन में आप ज़्यादा स्पेंडिंग करते हो उसी स्पेंडिंग के हिसाब से क्रेडिट कार्ड को ले लो, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना आपके हिसाब से दोनों में से कौन सा क्रेडिट कार्ड ज़्यादा बेटर है आपके लिए। मैं आपके कमेंट को वेट ज़रूर करूंगा एंड जिनका कमेंट आएगा मैं आपको रिप्लाई भी ज़रूर करूंगा उसमें। सो, दोनों क्रेडिट कार्ड्स को हमने यहाँ पे डिटेल में कंपेयर कर दिया है। आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपके हिसाब से कौन सा क्रेडिट कार्ड ज़्यादा बेटर है आपके लिए। एंड दोनों में से जो भी क्रेडिट कार्ड आप अप्लाई करना चाहते हो दोनों का अप्लाई लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लिंक पे क्लिक करके क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर सकते हो। बहुत हाई चांसेस है कार्ड जो है वो आपका अप्रूव भी हो जाएगा। सो उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए काम के लिए होगी। जल्दी मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।